हेलो दोस्तों, तो हम लोग marking tool पढ़ रहे थे, जिसमें से हमने स्क्राइबर, डिवाइडर, ट्रैमल, पंच इन सभी के बारे में पढ़ चुका है, जो कि आपका marking tool है। तो हमारा जो नेक्स्ट marking tool है वो है Surface Gauge. तो आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Surface Gauge के बारे में। तो Surface Gauge जो है, जैसा कि आपको यहाँ पे फिगर में दिखाई दे रहा है, तो यह भी एक marking tool है, ठीक है, जिसमें आपका bend scriber, generally bend scriber लगा होता है। जो हम लोग स्क्राइबर पढ़ रहे थे आपको पता होगा, तो स्ट्रेट स्क्राइबर होता है, बेंड स्क्राइबर होता है, एडजस्टेबल स्लीव स्क्राइबर होता है और एक होता है ऑफसेट स्क्राइबर। ऑफसेट स्क्राइबर जो कि लगा होता है आपका हाइट गेज में, और बेंड स्क्राइबर वो भी हमने पिछले बार पढ़ा था कि वो लगा होता है सरफेस Surface Gauge पे। तो generally bend scriber surface gauge में लगा होता है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये स्ट्रेट ही है, लेकिन अगला जो यूनिवर्सल Surface Gauge होता है दूसरे टाइप का, उसमें आपका बेंड स्क्राइबर लगा होता है, ठीक है। तो ये आपका marking tool है, यानी कि मार्किंग के समय इसका यूज करेंगे। तो हम लोग कैसे मार्किंग कर सकते हैं इसके द्वारा, तो जैसा कि ये देख रहे हैं, इसको हम लोग मार्किंग टेबल, एक मार्किंग टेबल स्पेशल होता है, उसके ऊपर ही रखकर हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, या किसी मशीन के बेड पर रख के हम लोग इसका अलग-अलग यूज कर सकते हैं। तो पहला काम हम लोग जब मार्किंग के लिए यूज़ करते हैं तो मार्किंग के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो जो हम लोग का डेटम सरफेस होता है, यानी कि जॉब का जो रेफरेंस सरफेस है उसके पैरेलल में आपको लाइन खींचना है, ठीक है, तो आप इस Surface Gauge का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद जॉब को हाइट, यानी कि जब आपको हाइट मेजरमेंट करना होता है तो आप स्टील रूल से, अब यहाँ पे तो किसी तरह का मेजरमेंट नहीं बना हुआ है, तो इसका हम लोग प्रयोग स्टील रूल की मदद से ही यूज करते हैं। जैसे कि डिवाइडर का प्रयोग करते थे, सेम उसी तरह से इसमें हम लोग कितना हाइट पे मार्क करना है उसके सामने स्टील रूल रखेंगे और देखेंगे कि कितना हाइट जा रहा है, यानी कि स्टील रूल की मदद से ही इसका हम लोग प्रयोग करके हाइट माप सकते हैं, हाइट जांच सकते हैं या हाइट में मार्किंग कर सकते हैं, पैरेलल लाइन खींच सकते हैं। तो सपोज कीजिए यहाँ पे हमारा एक इस तरह का फिगर है और हमें इस तरह से पैरेलल लाइन खींचना है, तो हम Surface Gauge रखेंगे टेबल पे, इस सर्फ मार्किंग टेबल पे इस जॉब को और इस Surface Gauge को भी मार्किंग टेबल पे रखेंगे, और जितना हाइट में ये लाइन खींचना होगा, मान लीजिए हमें 100 mm का हाइट पे खींचना है तो इसका स्क्राइबर को 100 mm का हाइट पे सेट करेंगे। उसके बाद हम इसको एंगल प्लेट पे, इसको एंगल प्लेट बाद में देखेंगे क्या होता है, तो एंगल प्लेट के सपोज में रखेंगे और इसको इस तरह से सरका देंगे। इस तरह से हम लोग मार्किंग कर सकते हैं Surface Gauge के द्वारा, ठीक है। तो इस टूल का नाम आप याद रखिएगा, Surface Gauge. नेक्स्ट हम लोग लेथ मशीन पर आ, मशीन का जो स्पाइंडल होता है उसका को सेंट्रिक में यानी कि सेंटर में, जॉब को सेंटर में सेट करने के लिए भी हम लोग Surface Gauge का प्रयोग करते हैं। जब लेथ मशीन पे आप काम सीखेंगे तो सबसे पहले आपको वही जॉब को सेंटर में सेट करने के लिए सिखाया जाएगा, तो समय आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये है हमारा Surface Gauge. अब चलिए हम इसको देखते हैं कि इसके पार्ट्स का क्या-क्या नाम है। तो देखिए फिगर में ये स्ट्रेट स्क्राइबर है, ठीक है, ये हमारा कहलाता है स्पाइंडल या बीम भी कह सकते हैं, स्पाइंडल या बीम। उसके बाद ये है हमारा बेस, ठीक है, ये जो रेक्टेंग-, रेक्टेंगुलर पार्ट दिखाई दे रहा है नीचे में, सबसे नीचे, ये हमारा बेस है, ये स्पाइंडल या बीम कह सकते हैं, और ये स्क्राइबर। अब स्क्राइबर को पकड़ने के लिए यहाँ पे ये जो इस तरह से आपको ये पार्ट दिखाई दे रहा है, ये है आपका स्नग। क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्क्राइबर हमारा Surface Gauge में कहाँ पे, मतलब किसके द्वारा पकड़ा जाता है, तो स्नग के द्वारा पकड़ा जाता है। और, आ, स्क्राइबर को आगे पीछे या थोड़ा सा एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे आप नट लगा सकते हैं, मतलब नट लगा होता है, नट को लूज कीजिए, इसको थोड़ा सा आगे पीछे कर सकते हैं। इसमें जो बीम है इसका स्पैंडल यानी कि ये फिक्स होता है, ठीक है। तो स्पैंडल यानी कि बीम के अनुसार Surface Gauge हमारा दो तरीके का होता है, एक को हम लोग कहते हैं फिक्स Surface Gauge और दूसरा होता है universal surface gauge. Universal surface gauge में हम लोग का बीम जो होता है वो फिक्स नहीं होता है, यानी कि उसको हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि, आ, ये जो है आपका फिक्स Surface Gauge से ज़्यादा यूज किया जाता है। यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है टाइपिंग में, तो इसको इग्नोर करें। उसके बाद स्पाइंडल को किसी भी पोजीशन पे सेट कर सकते हैं। स्पाइंडल हमारा एडजस्टेबल है, फिगर देख रहे हैं थोड़ी देर में, इसलिए हम लोग उसको किसी भी ये में एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फिगर ये है, तो देखिए यहाँ पे ये बेस हो गया, ये स्पाइंडल हो गया, और यही है हमारा बेंड स्क्राइबर, ठीक है। ये जो पोर्शन दिखाई दे रहा है यही हमारा बेंड स्क्राइबर, इसे मुड़ा होता है, ये 90 डिग्री मुड़ा होता है और दोनों ओर हमारा पॉइंट होता है, पॉइंट को हार्ड और टेम्पर किया जाता है, ठीक है। और बाकी यहाँ पे स्नग वही है, क्लैंपिंग नट है, स्पैंडल है। एक्स्ट्रा यहाँ पे क्या है यूनिवर्सल Surface Gauge में, इसको देखिए, ये है हमारा रोकर आर्म, ठीक है। रोकर आर्म के मदद से स्पैंडल होता है, यानी कि इसको हम लोग थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे तो इसको हम लोग आगे पीछे थोड़ा सा इधर से एंगल में थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस वजह से इसको हम लोग हम लोग यूनिवर्सल Surface Gauge कहते हैं। फिक्स टाइप का यूनि-, Surface Gauge होता है और दूसरा एडजस्टेबल को ही हम लोग यूनिवर्सल Surface Gauge कहते हैं, ठीक है। और बाकी सेम चीज़ है। और ये जो है इसमें गाइड पिन लगा होता है। गाइड पिन जैसे कि आपको सिलेंड्रिकल, अ, सतह, गोल वाले सतह पे आपको इसको रखना है तो कैसे रहेगा, तो उसके लिए यहाँ पे सॉरी यहाँ पे इसके लिए आपका यहाँ पे भी ग्रूव दिया हुआ है। और जब मशीन का किसी बेस के पैरेलल में खींचना होता है तो इसके लिए आपका दिया होता है गाइड पिन, ठीक है। तो देखिए ऑनलाइन क्लासेस में थोड़ा सा इन सभी चीज़ों को हो सके तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस में ये हमारा एकदम प्रैक्टिकल बेस ये है, इसलिए थोड़ा सा समझाना मुश्किल हो जाता है। तो इमेज के मदद से थोड़ा सा आप इमेज करने की कोशिश करिए, आपको थोड़ा सा भी समझ में आएगा। जब आप इसे पढ़ लीजिएगा, जब उसके बाद एक्चुअल में इसे देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका यूज़ हम लोग कैसे कैसे कर सकते हैं। और विशेषकर पार्ट्स का नाम तो अभी इसे आप जान जाइएगा, यह आपके लिए परिचित मतलब अननोन नहीं रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग का पार्ट्स का नाम एक एक करके देख लेते हैं। तो बेस, बेस जो है सबसे निचला वाला भाग, ठीक है, सबसे निचला वाला भाग जिसके ऊपर में रोकर आर्म लगा हुआ है, तो ये हमारा बेस है, ठीक है। बेस के नीचे में आपका भी ग्रुप कटा हुआ है ताकि हम लोग सिलेंड्रिकल सतह पर जो को अच्छा आसानी से रख सकें और इसको हम लोग पैरेलल स्लाइड कर सकें। उसके बाद देखिए स्क्राइबर, तो ये वाला है part scriber, scriber bend scriber देख सकते हैं यहाँ पे ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है। उसके बाद स्क्राइबर स्नग, स्क्राइबर को पकड़ने के लिए जो पोर्शन लगा हुआ है स्पाइंडल पे, ये सीधा जो गोलाकार दिखाई दे रहा है वो है आपका स्पाइंडल, और यहाँ पे ये जो पोर्शन है इसको कहते हैं स्नग, और ये इधर क्लैंपिंग नट है आपका। उसके बाद रोकर आर्म, तो रोकर आर्म ये वाला है आपका रोकर आर्म, जैसा कि हम लोग पहले देखें। फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू, यहाँ पे जो नट लगा हुआ है ये वाला, ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू। इसको थोड़ा सा घुमाएंगे, ये करेंगे तो उसका स्पैंडल थोड़ा सा आगे पीछे होगा, है ना, आगे पीछे होगा। इस तरह से हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कि ये फिक्स्ड वाले से ज़्यादा उपयोगी है। इसको आसानी से हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेसी में, फिक्स्ड वाले की तुलना में ज़्यादा एक्यूरेसी में इसका हम लोग प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद स्पैंडल लॉक नट, ये वाला है आपका स्पैंडल लॉक नट, इसको टाइट कर दीजिएगा तो स्पैंडल आपका किसी तरह से आ, मतलब एडजस्ट नहीं होगा, लॉक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है गाइड पिन, तो ये ऊपर में दो ठो ये जो दिखाई दे रहा है ये आपका गाइड पिन, ठीक है। ये किसी मशीन का बेस के पैरेलल में आपको स्लाइड कराना है तो वहाँ पे इस गाइड पिन का काम होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका काम करता है Surface Gauge, ठीक है। तो Surface Gauge ये था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट marking tool भी ब्लॉक के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग मार्किंग टेबल, उसके बाद surface gauge sorry surface plate के बारे में पढ़ेंगे। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही।